एक तरफ सल्मान खान सहब का बर्दे बाश तो दूसरे तरफ टाइगर जिन्दा है फिल्म की कमाई है खास जनाब फैंस ने पहुचा दिया टाइगर जिन्दा है को 200 करोड के पार हैपी बर्दे टू सल्मान खान सल्मान खान सहब का बर्दे सलिब्रीट किया जा रहा है आज के दिन यानि के 27 दिसंबर 2017 को 52 जन्म दिन लेकिन सल्मान के लिए ये पार्टी दो गुनी खुशियां लेकर आई है रीजन ये एक तो उनका बर्दे और दूसरा टाइगर जिन्दा है की ताबड तोड कमाई टाइगर जिन्दा है की थमाकेदार सक्सेस जी हाँ जनाब फिल्म ने 5 दिनों में कमा लिये हैं 200 करोड से भी जादा जहाँ एक तरफ सल्मान खान काट्रीना कैफ स्टारर फिल्म टाइगर जिन्दा हैने इंडिया में 5 दिनों में पौनी 200 करोड कमा लिये और दुनिया की बाकी हिस्सों में कुल मिला कर तकरीबन 55 करोड की कमाई कर लिये हैं और इस तरह फिल्म दुनिया भर में 200 करोड का अंकडा पार करते हुए 240 करोड रुपए कमा चुकी है जहां तक बात है इंडिया की तो जनाब पिछले 5 दिनों में टाइगर जिन्दा हैने इंडिया में कमाए हैं 185 करोड 97 लाख रुपए यानि की बस आज का दिन यानि की सल्मान का 52 बर्दे और जनाब ये फिल्म पहुँच जाएगी 200 करोड से बाहर इंडिया में बहराल आपको बता देंगी फिल्म ने तीन दिनों में ही 100 करोड का अकड़ा पूरा कर लिया था सल्मान के इस फिल्म ने कई रिकॉर्ड्स बना लिये हैं और आज सल्मान खान साब का बर्दे सेलिबरेट किया जा रहा है देराथ सल्मान का बर्दे बाश शुरू हो गया जिसमें उनके खरीबी दोस्त पहुँचे जो थे बॉलिवुड जगत से, क्रिकेट जगत से, बिजनस के दुनिया से और सबसे खास बात ये रही कि सल्मान खान साब अपना बर्दे सेलिबरेट करने के लिए पहुँचे तो उनके साथ थी टाइगर जिन्दा है को एक्टरस काटरीना कैफ और फिल्म के डिरेक्टर अली अबबास जफर साहब वही पर सल्मान इस बोदे बाश में खूब डांस करते हुए भी नज़र आये हैं और करे भी क्यों ना आखिर खुशी दो गुनी है वैसे सल्मान ने फिल्म के सक्सेस का पूरा क्रेडिट दिया काटरीना कैफ को उन्होंने कहा कि मेरा बोदे गिफ्ट है काटरीना के तरफ से ये फिल्म यानि की टाइगर जिन्दा है तो इस तरीके से आज का दिन सल्मान के बोदे के हिसाब से और टाइगर जिन्दा के हिसाब से भी बेहद खास है बहराल टाइगर जिन्दाहे की अपडेट और सलमान के बहदे की अपडेट ये दोनों लगतार हम आपको बता रहे हैं हमारे चैनल फिल्मी बीट पर तो बिना किसी देरी के सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को वीडियो को कीजिए लाइक एंड शेयर तिल देन टेक केर